असलाम वालेकुम दोस्तों ये है स्टूडन्स कोचिंग सेंटर और आप देख रहे हैं फ्री ओनलाइन एक्सल क्लासिस आएए बढ़ते हैं अपनी तीसरी क्लास के जाने पर दोस्तों तीसरी क्लास शुरू करने से पहले बता था चैनों के शुरू के दो क्लासिस जिसमें हमने सम, समिफ, एवरिज, और काउंट और इसके टाइप सी के उसका रिस्पॉन्स बहुत ही पॉजिटिफ आया है जानकर बड़ी खुशी हुई के तवाम तर सूडन्स इसको सी इकने की कुशिश्च भी कर रहें और आसाइमेंटे भी रही है और साइमें ज़िए गया कई और additional formulas हैं जिसमें multiplication, division, round off और मजीर कुछ formulas है तो आएए आगे बढ़ते हैं अपने पहले formula की तरफ multiplication, Excel भी multiply उसी तरह से करता है जिस तरह से calculator काब करता है यानि कि अगर मुझे दो यो दो सदाइट cells को multiply करना है तो मैं equal के साथ direct multiply भी कर सकता हूँ या फिर यहाँ पर sum भी लिखा जा सकता है equal के साथ sum, black it open और अगर जिन दो को मैं multiply करना चाहता हूँ, first cell, shift के साथ 8 का button यानि multiply का sign लेकर आऊँगा उसके बाद दूसरा cell, black it close, enter 5 multiply by 4, 20 अगर मैं तीन cell को multiply करना चाहता हूँ, तो same as equal sum, पहला cell, multiply, दूसरा cell, multiply और फिर तीसरा cell, इस तरह से इसने तीन हो, या मजीद अगर आप cell को multiply करना चाहते हैं तो एक के बाद एक cell लिखते रहें और वो multiplication वाला खिल सिला add उता रहें same as for division, equal sum, first cell, जिसको मैं divide करना चाहता हूँ, division का sign, जिससे divide करना चाहता हूँ, for example, second cell, bracket close, enter to multiply, divide करके दिखा देता हूँ same as जिस सरह multiply में होता है, कि अगर तीन cell को मैं division के लिए use करना चाहता हूँ, तो main cell जिसको मैं divide करना चाहता हूँ, जिससे divide करना चाहता हूँ और मजीद further divide करना चाहता हूँ, तो तीनों को division में लेकर दिया है, तो division दिये लोगा है, आईए next formula के तरफ जाहें, round off, दोस्तों कई बारी हमें cell के अंदर ऐसे बड़े numbers दिखाए दे रहे होते हैं decimal के बार, और हम जाते हैं कि round off को कर, simple decimal के बाद 2 या 1 या 3 numbers तक चला इक्वल, round, bracket open, जिस cell को round off करना है वो, comma, और कितने digit तक decimal के बाद मैं round करना चाहता हूँ, for example, मैं चाहता हूँ के चार digits दिखाए, तो मैं लेकूँगा, comma के बाद 4, bracket close, अब देखाए, इससे सारे number को खतम कर दिया है, सिर्फ decimal के बाद 5.2246, round off कर 4 number रहे हैं, कि तरह से, round, bracket open, अगर मैं decimal के बाद चाहता हूँ कि सिर्फ दो number नजर आए, तो 2, और अगर drag करना चाहता हूँ, तो control D प्रेस करूँगा, अगले पर भी बही formula implement हो जाएगा, same as नीचे आकर, अगर मैं चाहता हूँ, ऊपर वाले cell का formula नीचे cell में भी नजर आए, control D, अगर PC cell में कोई decimal वाला number ही नहीं है, और मैं उस पर formula apply करना चाहता हूँ, round, comma, और मैं चाहता हूँ decimal के बाद दो number दिखाए दे, तो क्योंकि decimal है ही नहीं, तो जो सवाल है, वही जवाब पर जाएगा, ये था round off का formula, आईए next topic के करा, maximum, minimum, or average, अगर मुझे अपनी लिस्ट में से, ये count करके देखकर बताना हूँ, कि इस पूरी लिस्ट में सबसे बड़ा number, सबसे highest number कौन सा है, तो उसकी शुरुआत भी equal से ही शुक्त होती है, और equal के बाद हम लिखेंगे max, bracket open, range, bracket close, इस पूरी लिस्ट के अंदर 12 जो सबसे बड़ा number था, को उसने highlight कर दिया, कि पूरी लिस्ट मे सबसे maximum number 2, इसी तरह से अगर मुझे सबसे चोटा number जानना है, तो equal, min, ये minimum का short form, range दूँगा, bracket close, enter, तो अब बता दिया उसने कि इस range में सबसे चोटा number 2, एक बाद फिर से average, अगर मुझे लिस्ट में से average marks हासिल करने हैं, या average number देखना है, तो average देखना है, तो average देखना दूँगा, bracket close, तो इस पूड़े का average है, seven point, दोस्तों, अब बारी है, assignment की, और assignment में, जरह कीकत मैंने कुशिच की है, कि जितने भी फॉर्मूलार्स हमने पहले, और आज के दिन सीखे हैं, वो सारा कुछ basic के, इस mark sheet में शांकर हो जाना, देखे, total हासिल करना है, मुझे, ये different subjects के अंदर different marks लिए, तो अगर मुझे इनको sum करना, total marks, पहले कॉलम में total marks चाहिए, तो equal to sum, ये पहले class में सीखाना, सबसे easy और basic formula, select करूँगा, इसलामियक तक, F4, अब देख सकते हैं, column में, F4 तक जाना है, ये रहा F, और ये second में, F4 तक, bracket close, तो इसमें total marks लिए है, 253, अगर मुझें जाना है, कि इसने किसी subject में maximum marks लिये है, तो maximum marks कितमे हैं, तो equal, max max, bracket open, और बैर 확인 रहूँगा, bracket close करोंगा, तो maximum marks है, इसके 88, इसी तरह से अगर मुझें जाना है, किसी subject में इसने minimum marks लिये है, तो कितने minimum marks है, इसके minimum का formula ले लग़ाना है, अगर मुझे मालूम करना है इसलिए तमाम तर्पार्चु सब्जेक में एवरेज मार्किंग क्या हुई है इक्वल एवरेज रेंज रेके ट्रोस 50.6 अगर मुझे परसेंटेज निकालना है कई बच्चों के तरफ से सवाल यह भी होता है कि हम परसेंटेज किस तरह से मालूम करें बहुत ही असान तरीका है उसका सुंप बैकत ओज्डेट और टोटल ओक्डेन मार्क्स तो हम ने देखा कि 253 उसके तोटल मार्क्स नी दिवीजन निवीजन का साइं उसके बाए टोटल मार्क स्कूझ जो टोटल मार्क्स इसके 450 मल्टिप्लाय का साइन आना चाहिए कि फिर परसंटेज है तो मल्टिप्लाय भाए बैख़ड़ देख़ड़ 56.22 परसंटेज अब अगर कई बारी परसंटेज में डेसिमल के बाद बहुत देंदी नंबर्स होते हैं अगर मुझे उसको राउंड ओफ करना है कि डेसिमल की बाद सिर्फ एक नंबर दिखाएं देना चलिए तो मैं इकला करूँ इक्वल राउंड ब्रेक्ट ओपन सेलेक्ट किया से कॉमा वन ब्रेक्ट ख्लोस तो देखें यहां पर दरहलेकत हमारे पास 56.2 यानि के उसने राउंड ओफ कर दिया है परसंटेज को दोस्तों यह थी आज की तीसरी क्लास उमीद करता हूं आज की क्लास आपको पसंद आई होगी अपने असाइमेंट्स को फिल कीजिए और आप जिस तरह से वेट्स अप नंबर और कमेंट्स में शेयर करते हैं वो ज़रूर अपने असाइमेंट्स जो शेयर की जिए अगर कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं वोप सो आज की क्लास आपके लिए फाइड इमन आपके लिए अपने वोगेंट्स